हेलो फैंस बहुत बहुत स्वागता आपका अपना पसंदा यूट्यूब चैनल अगरकरा स्वेसल में फैंस आज की उडियो में हम बात करने वाले जदी आप Bluetooth से डाटा कनेट करना नहीं जानते तो बिल्कुल आज सिख्के जाए चुकि यह आपको कोई नहीं बताएगा आप अभी तक सुने होंगे कि यार Wi-Fi hotspot करने के बाद डाटा होता है अधरवाइस USB से डाटा से रहे होता लिकिन Bluetooth से डाटा सेर करना साथ आप पहली बार सुन रहे होंगे जदी आप पहले से जानते हो तो बहुत अच्छी बात है अगर confusion है तो वीडियो को last तक देखें या फि कैसे करते हैं Bluetooth से डाटा करेक्ट चलि मैं आपको बताता हूं कि एक दूसरे फोन में अगर डाटा सेर करना है तो कैसे आप असानी से Bluetooth के जरीए सेर कर सकते हो जैसे कभी को और क्या होता है टैथरिंग काम नहीं करता है जदी hotspot का तो परहसान हो जाता है हम लोग यार कुछ और उपाय होता हमको भी डाटा सेर करना बहुत जरूड़ी ऐसा कुछ फिर परहसानी हो जाता है लेकिन मैं आपको बताऊंगा अच्छा टीक साही ट्रीक्स जो आपके बहुत पसंद आएगा फैंस अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो अभी तक सब्स्राइब नेकिए जल्द अब मैं आपको इसलिए सेट का नाम बता है चुकि सभी के सेट में अलग लग तरह का होता है जहां से डाटा सेर होता है इसके लिए आपको क्या करना कहां पर आपका होगा मैं आपको बता देता हूं किसी किसी का होट स्पोर्ट पर होता है इसे पर्सनल होट स्पोर्ट है वहां पर जाना है। या फिर सेटिंग में जा हयेका। यही तीन-पट किसम का होता है। ध्यान रखे किसमें किसमें बोले हम किसी-किसे का hotspot में किसी-किसे का data sharing डायट ऑपोप्सिन रहता है किसी-किस यहाँ से Samsung सब्सक्राइब पहले connection लिखा रहता है connection टूज कि जैए उसके बाद आगा data sharing तो यहां पर मेरा personal hotspot तो मैं इस पर जाता हूँ आपको इस पर चल जाना है अब यहां पर देख सकते हैं आप wifi hotspot होता है जो हम सभी लोग जानते हैं उससे data share करते हैं लेकिन यह data share करने का तरीका है चदी hotspot से करेंगा wifi से तब लेकिन मैं आपको किसे बताने जारा हूँ Bluetooth से बिल्कुल साइस होने Bluetooth से इसके लिए आपको सबसे नीचे देखिए अधर sharing mode यहां पर क्लिक करना है चली मैं इसको क्लिक करता हूँ उसके बाद यहां पर देखिए share phone network via Bluetooth यानी Bluetooth के जरिये अपने phone network को share करें यह कोई आधर application डाउनलोग करने की जरूरत नहीं है मैं आपको settings में दिखा रहा हूँ direct और हर device में लगबग अभी यह दियने लगा है system अगर आपका बहुत ओल डिवाइस है तो नहीं पता सकते है बट लगबग हर नई device में आभी आने लगा है कि आपका डान network जो है आपका data जो है वह असी तरह से Bluetooth के जरी शेर हो जाता है इसके लिए आपको क्या करना है आप ध्यान दीजेए यहां पर आपको one कर लेना है जैसे one करते है Bluetooth तो आपका one रहेगा one नहीं तो one हो जाएगा इसको connect बात अब आपको share कैसे करना है मैं आपको बताता इसके बाद वीडियो पर कुछ खास effect नहीं होने वाला है जैप यह वाइड वाइड रहेगा display लेकिन मेरी बातों को ध्यान दीजेगा जैदी आपको share करना Bluetooth से डाटा तो तो इसके लिए आप जैसा पहले Bluetooth में किसी फोटो को भेजते थे या पिर कोई गाना यह से कुछ लि वाइस का नाम लिखता था फिर हम लोग उससे connect करके connect करते थे तो उसी तरह से हम आपको pair करके connect कर रहना है वो तो चाहिद आपको आता होगा और वह भी नहीं आता हो तो हमको पूछे हम आपको बताएंगे comment करके हमको ज़रूर पूचिएगा अगर परिसान होती है तो वैस से या करके share phone network via bluetooth उसके बाद आपको data enable करना है data one कर देना है data one connect बाद bluetooth के जरिये जिससे आप connect हुए है उसमे data automatic चल जागा इसके लिए ना आपको अगले mobile का wifi on करना होगा नहीं hotspot only bluetooth spare ढोने के बाद data one कर दीजेगा दूसरा mobile में जिससे data चलाना चाहते है और जिसमें connect किये आप बुलो डूत को उसमें आपका असानी से data पहुच जाएगा तो friends इस तरह से आप असानी से अपने data को कहीं भी share कर सकते हो उमीद करते है friends अच्छा लागा होगा वीडियो वीडियो पसंद आगा लाइक करके जाएगा और अपने दोस्तों साथ share करना तो बिलकुली मत भूली आगा बस फेंस आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं अंगले वीडियो में अच्छी खबर के साथ तब तक लिए जाएं भी रही है खुस रही है जाहिंद